आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Name the crops grown in rabi season November to April. पूछा गया है कि कौन से ऐसे क्रॉप्स हैं जो कि विंटर सीजन में ग्रो कराए जाते हैं। बेसिकली उन क्रॉप्स को राबी क्रॉप्स कहा जाता है। यहाँ हम लोग राबी क्रॉप्स लिख सकते हैं और ये November से April में ग्रोथ जो है इनका पाया जाता है। जैसे अगर एग्जाम्पल लिखे तो फर्स्ट हो जाता है जैसे कि ग्राम है, फिर आता है पी, उसके बाद हम लिख सकते हैं मस्टर्ड। और अगर मेनली देखा जाए तो इनको ग्रो करने के लिए लोअर अमाउंट ऑफ वाटर जो है वो चाहिए होता है। यहाँ पे हम लोग अमाउंट लिख देते हैं। तो इसी वजह से इन लोगों का ग्रोथ जो है वो विंटर सीजन में देखा जाता है। नेक्स्ट अगर बात करें तो दूसरे टाइप के क्रॉप्स जो होते हैं उनको खरीफ क्रॉप्स कहा जाता है और इन क्रॉप्स का जो ग्रोथ होता है वो बेसिकली मॉनसून या फिर रेनी सीजन में होता है, जिसकी वजह से इनको हाई अमाउंट ऑफ वाटर जो है वो ज़रूरी होता है। और जिसके एग्जाम्पल में हम कह सकते हैं कि राइस, मेज़ और बाजरा जो है वो कंसिडर होता है। तो इसी हिसाब से अगर हम लोग देखेंगे तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन जो rabi सीजन वाले क्रॉप्स बोले गए हैं उनमें ग्राम, पी और मस्टर्ड जो है यही करेक्ट आंसर आता है और इसी को हम यहाँ पे नोट कर लेंगे।
Class:CLASS 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE Mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।